तो इंडियन बाइक ड्रविंग 3D में पूलिस स्टेशन के अंदर आकर इतना सारा पानी भर गया कैसे और किसने पूलिस वाले को मारने के लिए इसके अंदर एक बहुत खदरनाक सार्क को डाल दिया तो क्या फड़ेंक्लिन आज इन पूलिस वाले को बचा पाएगा चलिए तो आज में गया हुआ था यार अपने डूटी पड़ जो कहार काम करके लौटते समय देख लो यार इतना जाधा रात हो चुका है कि मुझे कुछ समझ में ही नहीं आया यार कभ दिन और कभ रात हो चुका क्योंकि यार वह लोग इतना जादा काम करवाते हैं यार कि मेरी तो हालती पस्त हो जाती है तो यार आज मुझे भूका ही सोने पढ़ेगा क्योंकि मैंने खाना बनाया नहीं फिर चलते सोनी के लिए जल्दी से तो यार आज सुबह हो चुका है और आज भाई मैं जाता हूँ अभे यार मैं तो आज अपने ज्यूटी पर जाही ने सकता यार क्योंकि मेरी जो बाइक थी यार मैंने रात में तो यहीं लगाया था और यार सुवसवत वो है यहां पड़ रख दिया क्या नहीं यार मैंने तो रात में सोते बक्त यार हाली-हाली के चक्कर में दर्वाजा ही बंद करना भूल गया अबे क्या यार मेरी फार्चूनर भी नहीं है यार मेरी फार्चूनर और मेरी बाई किसने यार उठा के ले गया यार मुझे पता ही नहीं चला क्योंकि यार मेरे मैन गेट पे यार देख लो भाई दर्वाजा ही नहीं है यार मैं जल्दी से चलता हूँ पुलिस वाले को ये बात भताता यहां पढ़का तो भाई दर्वाजा ही बंद कर दिया मैं कैसे अंदर जाओ भाई पता नहीं यार किस ने ऐसा किया मेरे साथ यार यह तो मुझे कुछ पता भी नहीं यार अब यार उपर चरगने के बाद भाई पुलिस टेशन के अंदर तो इतना सारा पानी बढ़ चुका ह लेकिन यह क्या भाई इसके अंदर एक सार्क भी है और जो के पुलिस वाले को मार रहा है और बागी के पुलिस वाले कहां गया यार छट के ऊपर तो नहीं है यार अरे फ्रेंक्ली नमें बचा लो प्लीज हम बहुत ज़्यादा मुसीबत में सार्क से बचाओ अब भाई प पानी का टंक मतलब के इससे नलका से यार पानी अंदर भेजा जा रहा है यार इसको बंद करना पड़ेगा क्योंकि यार पानी जो है भाई इतना जादा वड़ चुका है कि इसके ऊपर से पास होने लग गया यार मुझे जल्दी करना पड़ेगा यार यह तो हो यह नहीं मेरा भाई इसमें तो जंग लग चुका है यार मुझे इसके लिए कुछ करना पड़ेगा अच्छा मेरे पास एक क्या डिया यार मेरे एक दोस्त है मेरा जो कि यार वो पलंबर है और वो इसका काम कर सकता हूं उसी के पास अगर कुछ होगा ना भाई रिंच बगर है जो भ यार मेरे पिस्टल के लाबा किसी और के गन से खुले गा है नहीं तो मैंने इसको खोली है और यह मेरी निंजा इस्टु आर और इसको लेते हैं जल्दी से चलते हैं यार अपने दोस्त के पास जो के पलंबर का काम कहता है और यार उसके पास वह चीज़ होगा जिस से मैं इसको बंद कर सकता हूँ तो जल्दी से चलता हूँ पता नहीं यार आज मुझे क्या क्या देखने को मिल रहा है यार एक तो मेरी बाइक चोड़ी होगी फॉर्चुनर चोड़ी होगी एक तो यार पुलिस वाले को साइउ हर्क मार रहा है से मैं पुलिस वाले को बचा पाऊंगा यार पता नहीं किसी ने उसके अंदर पानी भर दिया यह यह है वह लूक केसन भाई जो के उसने मेरे दोस्त ने अभी मुझे दखाया और इसकी मदद से यार मैं उस नौट बल्टू को खोल सकता हूं और बंद भी कर सकता हूं जिससे बहाई वो जो है नहीं यार वो जहां से पानी आ रहा है बहाई पता नहीं किस ने ऐसा सिस्टम कर दीया बहाई मुझे उसको बंद करना पड़ेगा जल्दी से वरना सारे कर सारे पुलिस वाले डूब करके मर सकते हैं और सारक भी उसकе अंदर जल्दी से चलता हूँ यार उसके लिए मुझे उसने कहा है कि चाइलेंज भी तुम्हें कम्पिलीट करना पड़ेगा अबे यार नहीं यार फ्रेंकिलिन मरना नहीं यार जल्दी चलो भाई बाइक लेकर के आते हैं फिर इसको करते हैं यार कम्पिलीट इस टास को यार यहां पर देख सकते हो इसको अगर मैंने पूरा कर लिया तो यार मुझे वो चीज मिल जाएगा जिससे मैं उसको बंद कर सक अबे यार सामने यह तो घीरा हुआ है पुड़ा जार्यों से यार बस रास्ता बे भाई इतना जारा यहां पर फैन लगा हुए भाई अभी नीचे फ्रेंकिलिन जल्दी यार अभी जस्ट नीचे गिर जाते हैं भाई सामने एक और कंटेनर था मैंने देखा इनी उससे टक नहीं है यार तु क्या कर रहा है यार नीचे गए नीचे गए यार अबे भाई साव यार यह फ्रेंकिलिन पताने यार पागल हो चुका है यार यह उल्टी सीधे हरकत कर रहा है यार अभी रुक भाई जब वो नीचे होगा तो जल्दी से जाना और जंप करके भाग सकते है यार जल्दी बस बस यार ये खड़ा हो चुगा है पूरा यार अभे सामने एक और कंटेनर वो भी है यार इससे जल्दी से चल जल्दी से चल यार वरना ये भी बापास से सीधा हो जाता अभे नहीं यार एक और कंटेनर यार मुझे लग रहा है इस दन में गिड़ी यार बाइक फस चुगा है यार चलो भाई यहां तक तो आ ही चुके यह अभे सामने भी ब्रेक ब्रेक मा यार यह क्या कर दिया अभे नहीं नहीं यह नीचे hooray नीचे मुझह करना पर जाएगा यार देख लो भाई इतना उपर आने के बाद मैं गिर गया था यार मुझे फिर से वहाँ तक जाना पड़ेगा यार जल्दी जल्दी करते हैं फिर इसको कंप्लीट आठका चैलेंज हो भाई बहुत जादा ही खतर ना कि इसको जल्दी-जल्दी करना पड़ेग और यार उसके अंदर किसी ने ऐसा हरकत किया कि यार सार्क को ला करके रख दिया है और सार्क भाई सारे के सारे पुलिस वाले को मारते ही जा रहा है यार उसने कितने पुलिस वाले को मार भी दिया यार और सारे पुलिस वाले तो डड़ से यार छट के ऊपर चढ़ गए यार तो मुझे उसको किसी तरीके से बचाना पड़ेगा यार जल्दी से अगर मैं उसको बचा लूँगा यार तो भाई बहुत जादा ही अच्छा होगा और फिर पुलिस वाले इन चोड़ों के बारे में यार पता तो वो खुदी ही लगा लेंगे कि किसने ऐसा किया क्यों कि या पुलिस वाले हैं वो लोग और भाई वो जल्दी से इसको कर सकते हैं और मुझे उसको बचाना ही पड़ेगा वरना यार मेरी बाइक चोड़ी हो गई यार और मेरी फॉर्चूनर भी चोड़ी हो गई यार तो इसके लिए तो मुझे पुलिस वाले को किसी तरीके से बचान अभी नीचे चाता है यार भई सामने का रास्ता जो है गई बहुत जीद्धा खतरनाक से मुझे लग रहा है यार अबह Capital मुझे लग रहा है कि आसानी से हो जाएंगा भाई यहाँ अपनी राइक ठाठक गई थी यहाँ सोच चुका यहाँ पर जंप है या फिर slow slow करते भाई क्योंकि आगे कुछ दिख नहीं रहा यहां सामने से कुछ दिख नहीं रहा था लेकिन यहां पर एक रैंप है और रैंप के आगे यह जो कंटेनर है यह बस फ्रैंकलीन यार अभी नीचे जाता जल्दी से जंप अब यार यह पापिस क्यों गया अब यार कंटेनर इसी साइड आड़ा जल्दी भाग अब अब नहीं नहीं यह अभी जस्ट नीचे जा सकते थे और फिर यहां तक आने के लिए मुझे फिर से इतने सारे नहीं नहीं भाई पहुच गए यार अच्छा हो यार अच्छे से यहां तक पहुच चुके मिल चुका है वो चीज जिस से हमें लेना था और भाई देख लो फ्रैंकलीन काफी जादा खुस है यार क्योंकि इसने रिंच को ले लिया है और यहां पर आ चुके आप इसका पानी भी खाली करना पड़ेगा और भाई पुलीस वाले कोई बचाना है यार सार्क भी मर सकती है पानी निकालने से वैसे मैं अपने दोस्त के पास जाता हूं जल्दी से और पता करता हूं कैसे इसका पानी निकाले और सार्क को भाई उस पानी आने वाले को तो मैंने वाटर फंप मिलेगा जिससे तो पानी सारा बाहर निकाल सकता है ठीक है और साथ ही में एक ट्रैक्टर भी मिलेगा इस पंप को ट्रैक्टर में रखके वहां पुलिस ट्रसन पर जाना और इसी के अंदर सार्क को रखना और पानी में छोड़ देना लेकिन ध्यान से मैंने सुन यार अभी नीचे जातेगा इस बाइक तो फस्ट चुकि यार उतरना पड़ेगा और फिर यार पता नहीं बाइक निकलेगा यार फिर निकल गया यार फ्रैंक्लीन ने ऐसा लात मारा यार कि हमारी निंजा स्टॉर्ड यार दूर जाकर के फेकाया और यार इस तरफ आ चु और यार एक दो टकर हो चुका भी अभी तक और यार यह क्या भाई ये कनटेनर मुझे आ गए नहीं जाने देरहा है यार ये तो उसी साइट मुझे ला गर गर ला भाई लशाइब सेंपन यार अगर इस चैलेंज को भी अगर मैं कम्पिलिट कर दूने यार तो वीडियो लाइक करके चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करते हैं भाई और भाई यहां से जल्दी चलते हैं बहुत जादा ही मुस्किल चैलेंज है यहां पर फूल स्पीट में जाना पड़ेगा जल्दी भाग जल्दी भाग यह फैन नीचे गिरा देगे वरना यह बाइक भी लाना पड़ेगा भाई जल्दी कर जल्दी कर यह फैन अभे नहीं अभी गर जाते हैं यह सामने यह कैसा रास्ता है भाई मुझे तो लगता है मैं कभी भी इसको नहीं कर पाऊंगा यह व्या यार मैं इसको complete कर सकता हूं यार इसलिए उसने कहा था भाई काफी जादा मुस्किल चैलेंज है भाई बस यार टायर ना स्लिप कर जा भाई अब यार अब भी नीचे थे नहीं नहीं यार आ चुका है टायर वापिस से उपर बस यहां से नहीं उस साइड भाई थोरा इधर अ साइलेंस भी गरा नीचे जा सकते नहीं यार यहां पर जंप लगा लगता है टायर स्लिप होगा अब यार भाई अब भाई नीचे गए यार टायर पूरा नीचे चल लगए अब भाई फिर से बाइक फस्ट चुकिए यार फ्रेंक्लिन ऊपर पैर रखे हुए है और बाई तो निकल ही जाएगा यार देख लो यहां पर से धक्का देंगे और निकल जाएगा यार तो कितनी जादा मेहनत के बाद बाई तो निकल चुके है और अब हमें आगे का रास्ता यार लगता है और भी जादा मुस्किल लग रहा है यार इसको जल्दी से करते वरना भाई य जैंधी यहयुक्त पुटा पूड़ा। गलीच पर इस is कहा है है। अफे श्ञut अभी नीचे सकते저ह ने सकते सकते सामने का रास्ता वह भी यह इसलिए थार लाने के लिए यार थार दिया गया था और यार लेकिन अगर मैं थार लाता नहीं तो यहाँ पर गाइज देख लो complete हुई नहीं हो पाता यार थार आगे जाही नहीं पता भई बाइक से इतना कम रास्ता मिल रहा है और थार से और क्यार ही रास्ता मिलता भई यहाँ से full speed में जम्प करते हैं और पहुंच ही जाएंगे हम उस चैलेंज के लास्ट में तो भाई साब यार मैंने चैलेंज कम्प्लीट कर ही दिया है और मिल चुका है हमें एक ट्रैक्टर और एक पंप यार इसको मैंने लोड भी कर दिया है पंप को और जल्दी से इसको लेकर के चलते हैं पुलिस स्टेशन में अब यार अब भाई साब यार ओडी वाले भाई सामने से रास्ता देख के चला भाई यार यहाँ पर इसके अंदर जल्दी से पंप को लेकर के चलते हैं और अब इसको अंदर डालते हैं पाइप मैंने बाहर डाली दिया है बाकी ये जो पानी है सारा का सारा यहाँ पर घास जो दिख रहा नहीं है इसमें चला जाएगा चारो तरफ बैएकर बस मैंने पमप चालू बी दिया है और यार सार्क देख लो भाई मेरी ही तरब देख रहा है यार ये मुझे खाना चाहता है क्या भाई बस पानी सूखना चालो हो चुका है और यार पानी सूख भी रहा है यार पूरा का पूरा का पूरा पानी यहां पर से खतम हो चुका है सार्क भाई छट पटा रहा है यार म लेकर के चलते हैं समंदर में इस सार्क को छोड़ना है तो पुलीस वालों की मदद से मैंने सार्क को इसमें लोट कर दिया और पुलीस वाले भाई मुझे काफी जादा का मतलब काफी जादा मुझसे खुसे और उन लोगों ने का कि छोड़ को वो लोग जल्दी पकर लेंगे बाकि तुम जल्दी से इस सार्क को जाकर के समंदर में छोड़ दो वरना ये मर जाएगा फाइनलिली मैंने इसको छोड़ दिया समंदर के अंदर और अब ये भाई मुझे ही देख रहा है यार मुझे ही खाएगा क्या भाई यार मुझे इससे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है वैसे आप लोगों को वीडियो अच्छे लेगी हो तो लाइक करके चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना है आपको नेक्स्ट वीडियो में तो वाच की लिए ने तब तब की लिए बाई बाई